Hello students, empirical institute के इस सिंप्लीफिकेशन टेस्ट सीरीज में यह है टेस्ट नंबर 27 के पार्ट एक का एक्सप्लेनेशन। यदि अभी तक आपने यह टेस्ट नहीं दिया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक पे क्लिक करके सबसे पहले टेस्ट दे दीजिए, फिर इस एक्सप्लेनेशन को देखिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आपको रेगुलर बेसिस पे टेस्ट मिलते रहेंगे। चलिए इस पार्ट वन को एक्सप्लेन करते हैं। पहला प्रश्न इस प्रकार है कि श्रेणी एक धन दो धन तीन धन डैश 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 के कितने पदों का योगफल पाँच हजार पचास है। देखिए इस प्रकार के ये जो क्वेश्चन है आप तभी कर पाएंगे जब आपने पिछले वीडियोस को अच्छे तरीके से देखा होगा। मैं इस क्वेश्चन को एक्सप्लेन करता हूं। आपको इस श्रेणी में योगफल से पद प्राप्त करना है, जबकि ये क्वेश्चन पद से योगफल प्राप्त करने के मैं करवा चुका हूं। तो यहाँ पर दो कॉन्सेप्ट लगेंगे। पहला कॉन्सेप्ट क्या है देख लेते हैं। पदों का योग बराबर होता है अंतिम पद धन प्रथम पद बटे में दो गुणा में कुल पदों की संख्या। इस प्रकार से ये योगफल प्राप्त करने के लिए होता है n पदों का योगफल प्राप्त करने के लिए, जहां पर n क्या है, n जो होता है वह होता है पदों की संख्या, और n पदों की संख्या कैसे प्राप्त की जाती है, श्रृंखला में अंतिम पद माइनस प्रथम पद और बटे में सर्वांतर धन में एक। ये कॉन्सेप्ट होता है किसी श्रृंखला में पदों की संख्या ज्ञात करने का और उस श्रृंखला में पदों का योग ज्ञात करने का ऊपर वाला कॉन्सेप्ट। अब देखिए मैं यहाँ पर दी गई कंडीशन को इस्तेमाल करता हूँ। मुझे प्रथम पद तो पता है लेकिन अंतिम पद नहीं पता, तो इस कॉन्सेप्ट में सबसे पहले ऊपर वाले कॉन्सेप्ट में मैं वैल्यूज रख देता हूँ। तो योग में निकालने की कोशिश करता हूँ, तो योग क्या हो जाएगा, अंतिम पद मुझे नहीं पता तो अंतिम पद को वैसा का वैसा लिख दिया, प्लस प्रथम पद एक है बटे में यहाँ पर दो हमें रखना है और गुणा में सर हमें नहीं पता जो कि n है। इस प्रकार से ऊपर वाली इक्वेशन से हम यहाँ पर पहुंच गए। अब इस नीचे वाली इक्वेशन को भी थोड़ा सा हम सॉल्व कर देते हैं। तो यहाँ पर नीचे वाली इक्वेशन को सॉल्व करने पर पदों की संख्या क्या हो जाएगी, n, जो कि हमें नहीं पता, बराबर में अंतिम पद हमें नहीं पता, माइनस यहाँ पर प्रथम पद हमें पता है जो कि है वन और डिवाइडेड बाय सर्वांतर। देखिए सर्वांतर क्या है, सर्वांतर यानी सभी पदों के बीच का अंतर, एक दो तीन, इस प्रकार से ये एक सीधी श्रृंखला है जिसमें पदों का अंतर एक होगा और यहाँ पर धन में कर देंगे एक। इस प्रकार से ये हो जाएगा n बराबर अंतिम ऋण एक धन एक, ये धन एक से ऋण एक कैंसिल हो गया। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट इक्वेशन हमें पता चल गई जो कि है पदों की संख्या बराबर अंतिम पद, ये हमें मिल गया है। अब ध्यान से समझिए, इसका इस्तेमाल मैं इस इक्वेशन में कर रहा हूं। तो यहाँ पर ये हो जाएगा कि योग बराबर में अंतिम पद की जगह अंतिम रख देंगे, प्लस में वन डिवाइडेड बाय टू और यहाँ पर गुणा कर देंगे, क्योंकि हमारे पास में n का मतलब भी अंतिम पद है तो वो यहाँ पर मैंने रख दिया। अब ये योग की जगह पर ये वैल्यू रख दे रहा हूं मैं, तो ये हो जाएगी पाँच हजार पचास बराबर में अंतिम पद धन एक बटा में दो गुणा में अंतिम पद। इस दो को मैं इस पाँच हजार पचास के साथ गुणा कर रहा हूँ तो ये हो जाएगा दस हजार सौ इस प्रकार से इस इक्वेशन को मैं जब सॉल्व करता हूँ, यानी कि इसे अंदर की तरफ गुणा करता हूँ, तो ये हो जाएगा अंतिम जो पद है उसका वर्ग धन अंतिम पद। अब इस प्रकार से ये जो फाइनल इक्वेशन आई है इसे हमें ऑप्शन बेसिस पर सॉल्व करना है, यानी कि यदि आप अंतिम पद पता कर लेंगे तो आप पदों की संख्या पता कर लेंगे, क्योंकि हम ये निकाल चुके हैं कि अंतिम पद ही पदों की संख्या के बराबर होगा। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन से बे-, ऑप्शन बेसिस यदि हम जाते हैं तो क्या ए ऑप्शन हो सकता है, यानी 50। यदि मैं यहाँ पर 50 का वर्ग करता हूँ और 50 जोड़ता हूँ तो 10,100 नहीं आएगा। इसी प्रकार से 51 करने पर भी ये नहीं आएगा। 100 करके देखते हैं तो देखिए 100 का वर्ग जो होता है वो 10,000 होता है और अंतिम अंक 100 है, इन दोनों को आप जोड़ेंगे तो ये इक्वेशन इसको सेटिस्फाई करेगी। इसका मतलब इसका सही आंसर जो होगा ऑप्शन सी होगा, कुल पदों की संख्या इसमें 100 होगी। तो ये लेंथी क्वेश्चन था लेकिन लॉजिकल था, इसीलिए मैंने लिया है पिछले वीडियोस के एक्सपीरियंसेस को देखते हुए। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है 11 का वर्ग धन 12 का वर्ग धन डैश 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 21 के वर्ग का योग कितना होगा। अब देखिए ये तो एक प्रकार की श्रृंखला पर आधारित प्रश्न है, तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर हम एक कॉन्सेप्ट जानते हैं, n लगातार पदों के वर्गों का योग बराबर होता है n, n plus one, two n plus one divided by six. देखिए इस कॉन्सेप्ट को आप याद रखिएगा, ये कॉन्सेप्ट है n लगातार पदों के वर्गों का योग, याद रखिएगा वर्गों के योग का फॉर्मूला है ये। अब यहाँ पर हम n पदों की यदि बात करें तो n लगातार का मतलब संख्या 1 से शुरू होती है और यहाँ पर तो 11 से शुरू हो रही है। तो हम क्या करेंगे कि सबसे पहले हम 1 से लेकर के अंतिम पद तो हमें मालूम है 21 है, तो 1 से 21 तक लगातार वर्गों का योग निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर अंतिम पद जो है वो 21 हो जाएगा। तो यहाँ पर n का मान हम 21 रखेंगे पहली बार में, तो यहाँ पर 1 से 21 के बीच में n का मान 21 आ गया, ब्रैकेट में n का मान 21 है और 1 जोड़ देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा 22, ब्रैकेट बंद। अगले ब्रैकेट में n के साथ में 2 का गुणा करेंगे तो 21 दूनी बयालीस और ये धन 1 और ये डिवाइडेड बाय 6। इस प्रकार से इक-, 21 गुणा 22 गुणा बयालीस और 1 43 बटा में 6। अब 2 से इसको 11 बार कैंसिल कर दीजिए, 2 से इसको 3 बार, 3 से इसको 7 बार। अब गुणा कर देते हैं तो 7 का पहले मैं तिरतालीस में गुणा कर रहा हूँ, 11 का अंतिम गुणा करूंगा तो यहाँ पर 7 तिया 21 की 1 हासिल का 2, सात चौक अट्ठाईस और दो तीस गुणा में 11। अब 11 का 301 से गुणा कर दीजिए, अंतिम संख्या को आखिरी में लिख दीजिए। 1 और 0 को जोड़ने पर 1 आता है, 0 और 3 को जोड़ने पर 3 आता है और अंतिम 3। 11 से यदि आप गुणा नहीं जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, अलग से वीडियो बना करके इन गुणा, गुणा करने की विधियों को बताएंगे। तो इस प्रकार से 1 से लेकर के 21 तक के पदों के वर्गों का योग हमें मिल गया है जो कि है 3311। अब इसी प्रकार से हम 1 से लेकर के 10 तक, यानी कि 1 से 10 तक के पदों के वर्गों का योग निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर हम अंतिम पद n यानी कि यहाँ पर अब 10 लेंगे, तो इसी फॉर्मूले में वैल्यू रखते हैं, तो जो कि हो जाएगा n बराबर 10, दस और एक ग्यारह, एन का मतलब क्योंकि हमने दस लिया है इसलिए दस और एक ग्यारह, अगले ब्रैकेट में हो जाएगा एन बराबर दस, दस दूनी बीस, बीस और एक इक्कीस, और डिवाइड कर देंगे इसको छः से। अब यहाँ पर संख्या को डिवाइड कर देते हैं, दो से कैंसिल करेंगे, दो तिया और दो पंजे दस, यहाँ पर तीन से सा, सात बार कैंसिल हो जाएगा, सात अपना पैंतीस गुणा में ग्यारह, ये हो जाएगा ग्यारह से पैंतीस को ग्यारह से गुणा करने पर पीछे पाँच आ गया, पाँच और तीन आठ हो गया और आगे हो गया यानी तीन सौ पिचासी। इस प्रकार से ध्यान से समझिए अब मैंने ऐसा क्यों किया था। कुल मिलाकर के एक से इक्कीस तक के पदों के वर्गों का योग को पता मुझे पता है और एक से दस तक के पदों का योग भी मुझे पता है, एक से दस तक के वर्गों का योग भी मुझे पता है। तो यदि मुझे ग्यारह से इक्कीस के बीच का योग निकालना है तो मैं तैंतीस सौ ग्यारह में से तीन सौ पचासी को घटा देता हूं, तो बीच के ग्यारह से लेकर के इक्कीस पदों का योग मुझे पता चल जाएगा। तो ध्यान से समझिए, ग्यारह में से पाँच गया तो छः बचता है, यहाँ पर बच गया दस, दस में से आठ गया तो दो बच गया, यहाँ पर बच गया बारह, बारह में से तीन गया तो नौ बच गया और ये आंसर आ जाएगा उनतीस सौ छब्बीस, जो कि ऑप्शन ए पर दिया गया है। तो इस प्रकार से बीच की श्रृंखला में यदि कोई बीच की श्रृंखला बनती है वर्गों की, तो आप इस प्रकार से इस प्रकार के प्रश्नों, इस प्रकार के कॉन्सेप्ट से इसे कर सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन पर। अगला प्रश्न है, यदि करणी के अंदर दो सौ उन्नबे भागित करणी के अंदर x बराबर एक बटा पाँच है तो x का मान ज्ञात कीजिए। अब देखिए इस क्वेश्चन को हम कैसे करते हैं। यहाँ पर करणी के अंदर 289 और बटे में करणी के अंदर x लिखा हुआ है, बराबर कर देंगे एक बटा पाँच से। हम जानते हैं कि ये सत्रह का सत्रह का वर्ग होता है दो सौ उन्नबे, तो इस प्रकार से यहाँ पर हम सत्रह लिख देंगे। इस प्रकार से अंडर रूट में यहाँ नीचे x आ जाएगा एक बटा पाँच। अब इस पाँच को सत्रह से गुणा कर देंगे तो सत्रह गुणा पाँच बराबर में करणी के अंदर x। अब यहाँ पर हम, हमें x का मान चाहिए, करणी x का मान नहीं चाहिए। इस प्रकार का क्वेश्चन मैंने इसे ले लिया क्योंकि कंफ्यूजन रहता है कि हम करणी x का मान निकालें या x का मान निकालें, तो आपको हमेशा x यानी अंदर की वैल्यू का नाम मान पता करना है। तो इसका हम वर्ग ले लेते हैं, तो दोनों तरफ यदि हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो सत्रह पंजे पिचासी बराबर में करणी के अंदर x। अब आप एक काम करें, दोनों तरफ का वर्ग ले लें, तो यहाँ पर हो जाएगा पिचासी का वर्ग बराबर में करणी के अंदर x का वर्ग, ये वर्ग से करणी कैंसिल हो जाएगी, तो यहाँ पर आ जाएगा पिचासी का वर्ग बराबर में x। अब पिचासी का वर्ग हम कैसे निकालेंगे, ध्यान से समझिए। जब भी किसी संख्या का वर्ग निकालना हो और पीछे पाँच हो तो संख्या पीछे पच्चीस आती ही आती है। आठ के अगली संख्या जो होती है वो नौ होती है। इस आठ और नौ को आपस में गुणा कर दीजिए, आठ नौ बहत्तर, तो ये हो गया पिचासी का वर्ग, जो कि x का मान होगा, जो कि ऑप्शन ए पर दिया गया है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। एक बार मैं फिर से बता दूं, जब भी आपको कोई ऐसी संख्या का वर्ग निकालना है जिसके पीछे पाँच है तो उस संख्या में पीछे पच्चीस जरूर आएगा। उसके आगे वाले अंक को उसकी अगली संख्या से गुणा कर दीजिए, जैसे मैंने यहाँ पर करा आठ को नौ से बहत्तर हो गया। इस प्रकार से ये वर्ग हमने पिचासी का निकाल लिया। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है, वह कौन सी न्यूनतम संख्या है जिसे 0.000326 में से घटाने पर पूर्ण वर्ग प्राप्त होता है। अब देखिए यहाँ पर पहले मैं संख्या लिख देता हूँ 0.000326। अब यहाँ पर इस दशमलवी संख्या को मैं भिन्न में बदल रहा हूँ। यहाँ पर हम गिन लेते हैं कि दशमलव के बाद में कितने अंक हैं, तो 1 2 3 4 5 और 6, 6 अंक हैं, मतलब ऊपर की संख्या जो पूर्णांक है उसे वैसा का वैसा लिख दीजिए और यहाँ पर 1 2 3 4 5 6 शून्य लगा दीजिए। अब देखिए इस संख्या में हमें ऊपर वाली जो संख्या है 326, इसे पता करना है कि ये किस संख्या के पास का वर्ग है। तो यहाँ पर मैं आपको प्रोसेस ज़रूर बता देता हूँ, फिर सीधे भी बता दूंगा। तो यहाँ पर प्रोसेस ये है कि आप 326 को यहाँ पर ऐसे लिखें, इस प्रकार से दो लाइनें बना दें और फिर इस संख्या 326 को पीछे से दो दो के जोड़े में बांध दीजिए। तो यहाँ पर 2 और 6 का एक जोड़ा हो जाएगा, 3 रिक्त रह जाएगा क्योंकि हमें वर्ग पता करना है। अब आप यहाँ पर और यहाँ पर ऐसी संख्या लीजिए जो समान है और जिसका गुणा करने पर वह 3 से कम आएगी। तो हम जानते हैं यहाँ पर 1 ही लिया जा सकता है क्योंकि 2 का 2 से गुणा करने पर 4 हो जाएगा जो 3 से ज-, अधिक हो जाएगा। तो यहाँ पर 1 का 1 से गुणा करने पर आप यहाँ पर लिख दीजिए, यानी इन दोनों संख्याओं का गुणा होगा और ये यहाँ पर लिखा दी, लिख दी जाएगी। अब 1 और 1 को जोड़ करके नीचे यहाँ पर लिख दीजिए और 3 में से 1 को यहाँ पर घटा दीजिए, घटाने पर यह आ गया 2। अब आप क्या करेंगे, यहाँ पर फिर से वही प्रोसेस इस्तेमाल करेंगे जो मैंने ऊपर बताई है। इस जगह पर वही अंक लेंगे जो नीचे अंक लेना है। इस प्रकार से ये जो ऊपर वाली संख्या है ये बन जाएगी 21, 1 लेने पर, 2 लेने पर 22, 3 लेने पर 23। अब आपको ये देखना है कि यदि ये 21 बन जाएगी तो 2 से तो बड़ी हो जाएगी, इसका मतलब पीछे लिखी हुई दोनों अंक आपको ले लेने हैं क्योंकि ये जोड़े में है, तो ये 26 हो गया। इस प्रकार से आप अंदाजे से ये कोशिश करिए कि आप ऐसी संख्या प्राप्त कर लें जिस अंक को यहाँ पर लिखने पर और यहाँ पर लिखने पर वह गुणा करने पर 226 से कम आए। मैं आपको सीधे यहाँ पर बता देता हूँ क्योंकि प्रोसेस बता रहा हूँ। यहाँ 8 और 8 से गुणा करने पर, तो यहाँ पर 28 को हम 8 से गुणा करके देख लेते हैं। तो 28 को 8 से गुणा करेंगे, आठू आठू चौंसठ होता है, हासिल का 6 बचता है, 8 दूनी 16 होता है, 16 और 6 22 होता है। तो इस प्रकार से ये 224 बनेगी जो कि घटाने पर 2 प्राप्त होता है। तो इस प्रकार से हम अंतिम स्वरूप में पहुंच गए क्योंकि यहाँ पर संख्याएं हमारे पास खत्म हो गई है। यही वो अंतिम संख्या होती है जिसे हमें घटाना होगा 326 में से। तो यहाँ पर 2 तो ऑप्शन में नहीं है, तो यहाँ पर 0.2 तो कोई ऑप्शन में दिख रहा होगा। अब देखिए यहाँ दो ऑप्शन है, 0.02 और 0.00002। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि बटे में 6 शून्य आ रहे हैं, तो यहाँ पर ऑब्वियसली ऑप्शन जो होगा वो बी होगा। तो इस प्रकार से 2 के बटे में जब आप इस प्रकार से 6 शून्य नीचे की तरफ लगाएंगे तो ऊपर की तरफ 0.1 2 3 4 5 और फिर 2 लिखेंगे, तो ये आंसर ऐसे प्राप्त होता है।
तो मैं आपको यहाँ पर कैसे हम पूर्ण वर्ग में बदलें ये बता रहा था। मैं उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। प्रश्न है, इन संख्याओं में से सबसे छोटी संख्या कौन सी है? तो देखिए यहाँ पर प्रश्न है जीरो दशमलव पाँच का वर्ग, करणी के अंदर जीरो दशमलव चार नौ, घन करणी के अंदर जीरो दशमलव जीरो आठ और जीरो दशमलव दो तीन। अब देखिए इसको हम करते हैं क्वेश्चन को सॉल्व। तो यहाँ पर पहले तो हमें इन्हें मूल स्वरूप में लाते हैं। तो जीरो दशमलव पाँच का जो वर्ग होता है वो होता है जीरो दशमलव पाँच गुणा जीरो दशमलव पाँच यानी पचम पच्चीस। यहाँ पर दशमलव एक अंक के पीछे है और यहाँ पर भी दशमलव, यहाँ पर भी दशमलव एक अंक के आगे है और यहाँ पर भी एक अंक के आगे है। इसका मतलब गुणनफल में दो अंक के आगे आएगा, इसका मान हो जाएगा जीरो दशमलव दो पाँच। आगे बढ़ते हैं, करणी के अंदर जीरो दशमलव चार नौ, इसे हम लिख सकते हैं करणी के अंदर उनपचास बटा में सौ। हमने इसको भिन्न में बदल दिया। अब उनपचास जो होता है वो सात का वर्ग होता है और सौ जो है वो दस का वर्ग होता है। इस प्रकार से वर्गमूल के बाहर निकालने पर ये सात बटा दस हो जाएगी, जो कि होगी जीरो दशमलव सात। इसी प्रकार से, इसी प्रकार से घनमूल जीरो दशमलव जीरो जीरो आठ करने पर इसे पहले हम भिन्न में बदल लेते हैं। घनमूल जीरो दशमलव जीरो जीरो आठ का मतलब आठ बटा में एक हजार। इस प्रकार से आठ जो होता है वो दो का घन होता है और एक हजार दस का घन। इस प्रकार से दशमलवी फिर से इसे बदलने पर जीरो दशमलव दो हो जाएगा। अंतिम संख्या एज, एज इट इज दशमलव में है जीरो दशमलव दो तीन। अब दी गई सभी संख्याओं में सबसे छोटी पूछी गई है, जीरो दशमलव दो जो होगा इसका सही आंसर होगा। और जीरो दशमलव दो जो है प्राप्त हो रहा है हमें घनमूल जीरो दशमलव जीरो जीरो आठ से, तो जो कि इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी। मैं उम्मीद करता हूं कि सभी क्वेश्चनों को मैं बेहतर तरीके से समझा पाया हूंगा। आप अपने एक्सपीरियंसेस कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए ताकि आपको और बेहतर वीडियोस मिल सकें। इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू.